तो यहां पर क्या है formatting object अब क्या रहा है concept क्या इसका दसी आउट अब्जेक्ट प्रवाइड वेस तू फॉर्मेट डेटा अज इस बीइंग डिस्प्लेइड इस इफेक्ट दफे डेटा अपिर्स वन स्क्रीन बहुत मुश्किल सा बता रहा है नहीं हाला कि आप यह सीख चुके हैं कहां पर सीखा आपने Microsoft Excel में डिटा अब इसको ढूर्मेट करद दिया तो शुरू में इसे थी थी फिर हमने सका अबर करना सीखा कैसे सीखा था यह जो नंबर वैल्यू जैंघे कैसे दिखानी कॉमा स्टाइल में दिखानी है फॉन्ट साइस कितना रखना है decimal places कितनी रखनी है this is called formatting के number को integers को कैसे आपने display करना है date को कैसे दिखाना date के format ते different अब यह इनके बीचे commands जो run हो रही है वो auto perform कर रही है इसे हम कहते है data formatting और यह हमें बताना चाहरा है ठीक है तो किया रहा है the same data can be printed displays in several ways for example all the following numbers have the same values although they look different कि एक ही किसम के data को हम different तरीक से दिखा सकते हैं जैसे कि अकर आप यह number देख रहे हैं तो इसी number को हम different तरीक से दिखा सकते हैं 70 727 20.0 720.000 7.2 e plus 2 plus 725 यह scientific notations में दिखा रहे हैं तो the way a value is printed it is called formatting मुझे मैंने आपको असान से समझा दिया इसने किताब में से समझा दिया ठीक है एक ही बात है अपके रहे हैं आपके स्टंडर्ड वे of formatting variable each data type see out के पास एक स्टंडर्ड वे जिसके तरह से वहर एक variable को आपको data दिखा रहा होता है sometime however you need to more control over the way data is displayed और कभी कभार आप चाहते हैं कि मैं इस data को और बहतर तरीके से display कर सकूं क्योंकि Excel तो है नहीं click करेंगे काम हो जाएगा इसमें बनाना पड़ेगा consider program 3.4 example we just play three rows of numbers which spaces between each one कि इस program को देखें इसमें तीन rows है numbers की और उनमें space दिए गए हैं हर किसी में तो देखते हैं इसका output देखते हैं पहले इस तरह से इस तरह से data आप कैसे दिखा सकते हैं तो अकर इस program को थोड़ा सा study कर लें इस program में पहले गिए हैं। अब आप note करें तो कैसे कि अगर एक ही टाइप के वेरीबल करना हैं तो इंटीजर लिखेंगे वेरीबल करके दूसरा तीसरा चोथा पांचवा करते जाएंगे और आखर में स्टेट्मेंट टर्मिनेटर लगा देंगे तो एक ही लाइन में आफ काफी सारे वैरिबल्स को भी डिक्लियर और असाइन कर सकते हैं उसके आगे चलते हैं इस लाइन को हम क्या कहेंगे वेरी व्ट कमेंट लौकर से डूंड ली बिशना और नहीं थीटाल आगे हमने नंद आर्ओपुट लिएंगे फिर यहां पर बीश्ट यहां consider किये जाएंगे फिर यहां पर भी spaces दिये में तो यहां पर ले रखें फिर यहां पर प्रोग्राम का उट्पूट कुछ ऐसा बना अब किया रहा है यह नंबर जो है कॉल्यम में लाइन अप माल कि देने क्या में उसकी सब्सक्रीन फेटे कि रेंगे और शॉक्त बैलंस नहीं हो रहा है वो जो इसे करेंगे आइस ट्रीम मैनुपिलेटर set w अब stream manipulator कहते हैं इसको जिसका नाम है set w can be used to establish print fields of each specified width here is an example यह वाला हम function use कर लेंगे कैसे करेंगे जैसे value है 23 c out set 5 set w 5 मतलब यह 5 column reserve करेगा इसकी value के लिए किते column reserve करेगा 5 column चीक है और इसकी value दिखा देगा the number inside the parenthesis word set w specify the field width यानि कि इसका जो क्या set कर रहा है वो width अब थोड़ा सा आपको दिमाग में डालना पड़ेगा हमारा program जब run हो रहा होता है तो उसके पास एक row के अंदर 80 column होते हैं और एक screen जो सामने दिख रही होती है उसमें 24 या 25 rows होती है 24 consider करते हैं अब उन 80 column में से set w function जो है वो 5 columns को reserve कर लेगा जो भी data डालेंगे उसके लिए ठीक है और उसके अंदर आगे वाला वो value दिखा देगा तो आगे कह रहा है the number inside the parenthesis word set w specify the field width तो उसकी वो width को set कर देगा अब यह width को एक ऐसे एक्सल में भी हो रहा होता है देखें एक्सल में क्या है कि यहां पर आप format में जाएंगे जब column width पर क्लिक करेंगे तो आप यहां जब वन लिख रहे होते हैं और जिसको ok करते हैं तो इसमें कितने लेटर की गुंजाईश है एक तो यह set w1 हो गया ठीक है अब आप इसको खुद खेज के बढ़ा कर देते हैं तो वह automatically जितने हैं 15, 17, 18 सब्सक्राइब और उसको आप सिर्फ सेट कर दें तो column width में जाके यहां पर आपने 5 कर दिया तो अब इस column ने पूरी sheet में से पांच लेटर का space ले लिया यह set w5 हो गया है सही है लेकिन चुकि स्क्रीन पे excel तो चल नहीं रहा तो command के जरी काम करना तो एक column के लिए हमने पांच ले लिए उसके लिए ठीक आगे चलते हैं फिर कह रहा है इस विल कास्थ फॉलिग और पुट अब इसका आउट्पुट कुछ ऐसा हो जाएगा कैसा उट्पुट जाएगा ब्रेकेट और पांच स्पेसे जो हैं बीच के अंदर लेके 23 को राइट साइट पर है नौट इस दिस नंबर उक्युपाइज अट लास्ट तो पॉजिशंस इन दफील भाई यह सीधे हाथ से दो पॉजिशंस को कंसीड़ करेंगा फिल जो होगा वह सीधे हाथ से होगा पांच कॉलम उसने लिए लेकिन फिल होगा सीधे हाथ से मतलब यहां पर समझ लिए प बाद में हम चेंज करते हैं उसको आगे पीछे ओके फिर ही कह रहा है आ नोट यूज ए इंटारे फिल दे एक्स्टा थ्री पोजिशन विद ब्लैंक स्पेसे और बाकि तीन खाली रहेंगे उसको भी फिल कर देगा विकोज दा नंबर आपिर सुदा राइट साइड फिल ब इस ने वही प्रोग्राम दुवारा लिखा और अब इस दफार प्रोग्राम के अंदर इसने क्या किया डारेक्ट इस नहीं यूज किये बलके साट डबी शिक्स सट डब्ली शिक्स पहली रो में छे कॉलम हर एक कॉलम के लिए 6 इस पैसिस का इस्तेमाल किया इसने दूसरे क अब इस आउट्पुट में और इस आउट्पुट में काफी फर्क है और आप इससे जादा भी कर सकते हैं तो इस तरह से आप इसके डेटा को यूज कर सकते हैं ठीक है लेकिन तरीका यूज करने क्या है क्या आपने लिखना क्या है सबसे पहले दिखने सी आउट लिखना ह पहले decide करना है कितने spaces in terms of columns में आपका required है फिर जिस variable की value आपने दिखानी है उसका नाम लिखना है ठीक है समझ में आगई आगे चाहते हैं इसमें कब जादा कर सकते हैं सबके 6-6 रखें तो किसी का 6 रख लें किसी का 8 रख लें किसी का 10 रख लें किताब लिखने वाला कितना चलाक होता है कि जब आप यह set w function यूज़ करेंगे तो set w function कौन सी file में मौझूद है वो आपको यहां शुरू में add कराने होगी include function के साथ iomain ip iomain ip file जो है set w function को आपके program के अंदर enable करेंगी यह बात कुछ समझ में आई नहीं आई ठीक है ना मिसाल के तोर पर मेरे घर पे internet नहीं है तो मैं service provider के पास गया और उसने मुझे घर पे internet का modem लगा दिया तो मेरा घर में आप internet enable हो गया पास समझ में आई तो सारे function जो होते हैं वो header files में होते हैं और header file अलग अलग है और वक्त के साथ साथ नई नई header files आती रहती है तो आप कोई नया function सीखेंगे तो उसकी header file अपने program में इस तरह से एड़ करा लेंगे ताकि उसके अंदर के जितने functions है आप यूज कर सके एज़िए अगर आप यह यूज नहीं करेंगे तो यह function आपके प्रोग्राम में एरर देता रहेगा और प्रोग्राम बोलता रहेगा अंद स्पेसिफाइड function ठीक है ओके आगे चलते हैं notice how a set manipulator is used for each the set w establish a field for the variability after values printed cout ghost back to the default method ठीक है चलो भाइब चला जाएगा अब आगे के रहे हैं कि इस तरह से आपको output लेना है तो ऐसे code लिख सकते हैं in case like this out print the numbers set w specify minimum positions and fields and a numbers and counts and overwrite the set w ठीक है अब यहां पे बात किया है in case like this इस तरह से cout will print the entire number set w only specify the minimum number of positions in the printer field any number larger देना मिनिवा विल का दसी out override the set w मतलब के रहे हैं कि यह one eight three seven और set w किता रखा हुआ है two तो क्या करेगा output में है हां बस वो राइट वाली दे देगा बाकि बाकिए उंको वो skip कर देगा चीक है ना कि रहे हैं एनी लार्जर देन नमबर विलकास सी आउट तो ओवर्राइट दसे ड्ली वेल्यू ठीक है ना ओवर्राइट कर देगा यूमें स्पेस्पाइब फिल ऑफ विच आप इसको यूज कर सकते हैं इंटीजर फ्लोटिंग पॉइंट नमबर्स और स्टीनों के लिए आप इनको यूज कर सकते हैं कौन से फंक्शन को सट डब्ली फंक्शन को यहां पर देखें एक प्रोग्राम लिखा इसने एक वेरिबल यह इंट डबल वेरिबल यह निए इसको यहां पर सट डबली वेरिव के लिए और सट शिक्स्टीन के लिए तो इसमें आपको तीनों की बारे में बता दिया गया अगर तीनों प्रोग्राम तीन टाइप के वेरिबल भी आ जाए तो तीनों मैं सट डबली व काम करेगा और इसका आउट्पुट कुछ इस तर आगे चलते हैं तो कि रहा है तो फील्ड विद्ध फ्लोटिंग वाइंट नंबर्स विज डिसिमल पॉइंट अंड श्रिंग अफ्ट इंक्लूदिंग स्पेसेज और यहां पर बाकिसी के बारे बता रहे है ओके अब कि रहा है सेट प्रीसेशन मैनिप्लेटर पहला वाला म अब दूसरा मैनिप्लेटर के बारे में समझ रहे है सेट प्रीसेशन के बारे में ठीक है